नमस्कार, Apka Akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। अरविंद केजरीवाल के बारे में एक वीडियो में मैंने कहा था कि बकरे की अम्मा कब तक खैर मनाएगी, और कहा था कि अरविंद केजरीवाल का गिरफ्तार होना तय है। और ये बात आप कई बार मुझसे सुन चुके होंगे कि अरविंद केजरीवाल का गिरफ्तार होना तय है। आज फिर कह रहा हूँ, लेकिन आज सबसे ज़्यादा विश्वास के साथ कह रहा हूँ, अरविंद केजरीवाल के जेल जाने से बचने के सारे रास्ते आज दिल्ली हाई कोर्ट ने बंद कर दिए। अरविंद केजरीवाल को ईडी नौ समन भेज चुका है, उस पर वो अपीयर नहीं हुए। नौवें समन पर उनको 21 मार्च को यानी आज ईडी के सामने पेश होना है। वो दिल्ली हाई कोर्ट गए, पहले सेशंस कोर्ट गए थे कि जो ईडी ने समन भेजा है वो इलीगल है। अब हाई कोर्ट गए, वो दो प्रार्थना लेकर, दो जो है वो अपील लेकर गए थे। एक की जो पीएमएलए का कानून है उसमें जो धारा राजनीतिक दल को एक कंपनी की तरह यानी वाइकेरियस लाइबिलिटी के लिए जिम्मेदार ठहराती है, उसको गैर संवैधानिक घोषित कर दिया जाए और ईडी से हाई कोर्ट ये कहे कि उन्हें कम से कम दो महीने तक गिरफ्तार न किया जाए जब तक लोकसभा के चुनाव हैं। उनसे अदालत ने पूछा कि आप ईडी के सामने पेश क्यों नहीं हो रहे? तो उन्होंने कहा कि वो पेश होने को तैयार हैं, ईडी के सारे सवालों का जवाब देने को तैयार हैं। दो शर्तें हैं उनकी कि एक तो ईडी जो है वो ऑनलाइन यानी इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से उनसे पूछताछ करे, फिजिकल प्रेजेंस उनकी ज़रूरी न हो। दूसरा, ये एश्योरेंस दे ईडी या अदालत ये निर्देश दे इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट को कि उनकी गिरफ्तारी नहीं हो। उसके बाद अदालत ने ईडी से बड़ा अजीब सा सवाल पूछा। ईडी से पूछा कि आप गिरफ्तार क्यों नहीं करते हैं? ईडी ने कहा कि हमने तो ऐसा कभी नहीं कहा कि हम पूछताछ के लिए नहीं, गिरफ्तारी के लिए बुला रहे हैं। ईडी ने कहा कि हम गिरफ्तार कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। ये तो जब हम उनसे पूछताछ करेंगे, जो सबूत मिलेंगे, इससे पहले जो सबूत मिले हैं उनका मिलान किया जाएगा, दस्तावेजों का मिलान किया जाएगा, उसके बाद हम फैसला लेंगे। लेकिन हम जो भी काम करेंगे, जो भी कदम उठाएंगे, वो इतना एश्योरेंस हम अदालत को इतना भरोसा दिलाते हैं कि वो कानून सम्मत होगा। कानून के दायरे से बाहर जाकर हम कोई कदम नहीं उठाएंगे। ईडी ने एक बात ये कही। दूसरी बात, अदालत ने पूछा कि क्या आपके पास अरविंद केजरीवाल के खिलाफ शराब घोटाले में शामिल होने के पर्याप्त सबूत हैं? ईडी ने कहा हाँ हैं। अदालत ने कहा दिखाइए। ईडी ने अदालत को जो भी दस्तावेज थे अरविंद केजरीवाल से जुड़े हुए उनकी इन्वॉल्वमेंट के बारे में, वो अदालत को दे दिए, लेकिन इस अनुरोध के साथ कि ये अरविंद केजरीवाल या उनके वकील को न दिखाया जाए।
अरविंद केजरीवाल के वकील ने कहा कि ये दस्तावेज हमको मिलना चाहिए जिसको पढ़कर हम जवाब दे सकें इसका। अदालत ने इस पर कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन दस्तावेज अरविंद केजरीवाल के वकील को नहीं दिया। दूसरी जो प्रार्थना थी अदालत से कि निर्देश दिया जाए ईडी को कि वो गिरफ्तार न करे, इसी पर सारी उम्मीद टिकी थी अरविंद केजरीवाल की कि अदालत ये कह दे, हाई कोर्ट ये कह दे कि ईडी जो है अरविंद केजरीवाल को कम से कम दो महीने के लिए, उनके वकील ने कहा कि आठ महीने से समन भेजा जा रहा है, तो आठ महीने से अगर ईडी इंतज़ार कर रही है तो दो महीने और इंतज़ार कर लेगी तो क्या हो जाएगा। तो ईडी का जवाब फिर वही था कि हम तो कह ही नहीं रहे कि हम गिरफ्तार करने जा रहे हैं। तो अदालत ने ईडी से पूछा कि आप जिसको समन भेजकर बुलाते हैं उन सबको गिरफ्तार कर लेते हैं। ईडी ने कहा कि इस मामले में हम 700 लोगों को, सात सौ, सेवन हंड्रेड लोगों को समन भेज चुके हैं और गिरफ्तार सिर्फ 16 लोगों को किया है। तो इसलिए हम जिसको समन भेजते हैं उसको गिरफ्तार भी करते हैं, ये धारणा बिल्कुल गलत है। अरविंद केजरीवाल के बारे में ईडी ने कोई ऐसा आश्वासन देने से इनकार कर दिया कि वो जब पूछताछ के लिए बुलाएंगे तो उनको गिरफ्तार नहीं करेंगे। एक बात अदालत ने अरविंद केजरीवाल से फिर पूछा कि अगर आप गिरफ्तारी अपनी नहीं चाहते हैं, गिरफ्तारी से बचना चाहते हैं, ज़मानत चाहते हैं, तो आपने ज़मानत के लिए, अग्रिम ज़मानत के लिए, एंटीसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई क्यों नहीं किया? अरविंद केजरीवाल के वकील ने कहा कि वो चुनाव प्रचार में व्यस्त थे, वो एक पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उसके अलावा विपश्यना के लिए चले गए थे, इसलिए उनको समय नहीं मिला ज़मानत की अर्जी दाखिल करने का या एंटीसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई करने का। अब ये जवाब बड़े बचकाना से हैं कि आपके सामने जो सबसे बड़ा संकट है उससे बचने के लिए जो स्वाभाविक और कानूनी कदम है वो आप उठाने को तैयार नहीं है, क्योंकि मालूम था अरविंद केजरीवाल को कि एंटीसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई करेंगे तो वो रिजेक्ट हो जाएगी। एक बार बेल रिजेक्ट हो जाएगी तो ईडी के लिए गिरफ्तारी और ज़्यादा आसान हो जाएगी। तो वो ईडी का काम और ज़्यादा आसान नहीं बनाना चाहते थे, इसलिए एंटीसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई नहीं किया। उनको अच्छी तरह से मालूम है कि उसका नतीजा क्या होता है, उनके वकील को भी मालूम है। जाहिर है देश के जो है सबसे बड़े और सबसे नामी गिरामी वकीलों में एक हैं अभिषेक मनु सिंघवी, वो अरविंद केजरीवाल की ओर से पेश हुए। मैंने पिछले कुछ वीडियो में कहा था जब संजय सिंह की गिरफ्तारी हुई थी कि संजय सिंह की गिरफ्तारी के साथ जो सबूत मिले हैं जिनके आधार पर संजय सिंह की गिरफ्तारी हुई है, उसके बाद अरविंद केजरीवाल का बचना बहुत मुश्किल है।
उसके बाद तेलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की बेटी के कविता की गिरफ्तारी हुई। के कविता उस ग्रुप का एक तरह से अघोषित रूप से ही सही नेतृत्व करती थी जिसको साउथ ग्रुप कहा जाता था, जिसके बारे में ईडी ने अपनी चार्जशीट में कहा है कि अरविंद केजरीवाल और उनके साथियों से जो लिकर पॉलिसी थी, जो एक्साइज पॉलिसी थी, उसमें चेंज कराने के लिए, फ़ायदा उठाने के लिए 100 करोड़ रुपए की रिश्वत दी गई। और मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि किस तरह से ईडी ने पहली बार अपनी प्रेस रिलीज में अरविंद केजरीवाल का नाम शामिल किया है। ये सब बातें इशारा कर रही थी कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के पास अरविंद केजरीवाल के खिलाफ पर्याप्त सबूत हैं। मैंने एक वीडियो में वाइकेरियस लाइबिलिटी के बारे में भी बताया था कि ये दरअसल जो है कंपनियों पर लागू होता है ज़्यादातर, जिसमें वाइकेरियस लाइबिलिटी का मतलब होता है परोक्ष देनदारी, सीधी ना हो। जैसे किसी एक कंपनी में कुछ एम्प्लॉयज़ अगर कुछ घपला करते हैं और बाद में पता चलता है, ये साबित होता है कि कंपनी के जो मालिक हैं, जो सीईओ या डायरेक्टर या सीएमडी हैं, उनकी सहमति या उनकी जानकारी में ये हुआ है, तो उनकी भी जवाबदेही बनती है उन कर्मचारियों के साथ। उसी तरह से किसी पॉलिटिकल पार्टी के लोग अगर इस तरह का काम करते हैं, रिश्वत लेने का काम करते हैं, भ्रष्टाचार घोटाला करते हैं, तो पार्टी के अध्यक्ष की भी जिम्मेदारी यानी वाइकेरियस लाइबिलिटी बनती है। इसी का केस ईडी ने अरविंद केजरीवाल के खिलाफ दायर किया है और इसी को ख़त्म कराने के लिए हाईकोर्ट गए थे अरविंद केजरीवाल कि ये जो प्रोविज़न है, इस प्रोविज़न को ही असंवैधानिक घोषित कर दे दिल्ली हाईकोर्ट। दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा कि इस स्टेज पर वो इस तरह का कोई आदेश देने के लिए तैयार नहीं है। तो के कविता की गिरफ्तारी ने अरविंद केजरीवाल की संभावित गिरफ्तारी पर एक तरह से मुहर लगा दी है। अब अपुष्ट खबरों के अनुसार के कविता ने सारा राज उगल दिया है। देखिए, ईडी की गिरफ्तारी, ईडी और सीबीआई ये जब कस्टडी में लेते हैं तब बड़े से बड़े अपराधियों के लिए भी बात छिपाना, अपराध को छिपाना, अपराध की जो मॉडस ऑपरेंडी है उसको न बताने की कोशिश, वो सब बेकार हो जाती है। के कविता कोई हार्डकोर क्रिमिनल नहीं है, वो एक वाइट कॉलर भ्रष्टाचार के मामले में आरोपी हैं, उसी में उनको गिरफ्तार किया गया है, ईडी की कस्टडी में है और ऐसा माना जा रहा है कि उन्होंने सारा राज खोल दिया है। और उनके राज खोलने के बाद संभव है कि उनको सरकार सरकारी गवाह बना ले और अरविंद केजरीवाल के खिलाफ जो केस है वो और पुख्ता हो जाए। अब हो सकता है कि अरविंद केजरीवाल दिल्ली हाईकोर्ट के इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएं।
वहाँ से क्या उन्हें कोई राहत मिलेगी? ऐसा लगता नहीं। संजय सिंह को नहीं मिली, मनीष सिसोदिया को नहीं मिली, सत्येंद्र जैन को नहीं मिली। हालांकि सत्येंद्र जैन इस मामले में नहीं है। इसके अलावा जितने आरोपी हैं इस मामले में, उनमें से ज़्यादातर को सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिली है। अरविंद केजरीवाल को क्यों मिलेगी, ये समझ से परे है, लेकिन आजकल अदालतों का कामकाज और उनके फैसले भी समझ से परे होते हैं। इसलिए मैं बार-बार लगभग कह रहा हूँ सावधानी बरतते हुए, लेकिन जो सबूत हैं ईडी के पास, जो अदालत में आज सबूत ईडी ने पेश किए हैं, उनके बारे में जो खबरें आ रही हैं, उन सबसे बड़ा स्पष्ट है। और जो व्यवहार है अरविंद केजरीवाल का, उनको लग रहा था कि चुनाव के बाद तक वो इस मामले को टाल सकते हैं, लेकिन अब जो परिस्थिति बन रही है उसमें लग रहा है कि चुनाव से पहले पहले उनकी गिरफ्तारी होगी। उनका ये तर्क काम नहीं है। उन्होंने कहा होली है और मैं अपनी पार्टी का जो है वो प्रमुख हूँ, इसलिए मुझे चुनाव प्रचार करना है, पूरे देश में बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं हम लोग, इसलिए मेरा चुनाव प्रचार करना ज़रूरी है। ये सब तर्क जो है दिल्ली हाई कोर्ट ने माना नहीं। दो जजेस की बेंच, उसने जो फैसला सुनाया, उसने कहा कि हम इस स्थिति में नहीं हैं कि ईडी को इस तरह का डायरेक्शन, इस तरह का निर्देश दें कि वो अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी न करे। और बड़ी स्वाभाविक सी बात है, अगर कोई सामान्य व्यक्ति होता तो उसके बारे में भी दिल्ली हाई कोर्ट का फैसला यही होता, शायद इतनी लंबी सुनवाई न होती तब। लेकिन उसके बाद भी दिल्ली हाई कोर्ट ने वही फैसला दिया है जो किसी आम व्यक्ति के मामले में दिया जाता। तो दिल्ली हाई कोर्ट ने ये साबित करने की या ये धारणा बनने देने की कोशिश नहीं की है कि अरविंद केजरीवाल को वीआईपी ट्रीटमेंट मिल रहा है। देश का कानून देश के हर नागरिक के लिए समान रूप से लागू होता है। अरविंद केजरीवाल भी देश के नागरिक हैं, उन पर भी देश का कानून उसी तरह से लागू होता है। तो अरविंद केजरीवाल वैसे भी पूरी तैयारी कर चुके हैं कि उनके जेल जाने पर व्यवस्था क्या होगी। मैंने पिछले वीडियो में कहा था कि आतिशी दिल्ली की अगली मुख्यमंत्री होंगी, इसकी तैयारी हो चुकी है पूरी, एक तरह से पूरा कामकाज वो आतिशी को सौंप चुके हैं। अब उन्होंने मान लिया होगा कि अब बचने का कोई रास्ता है नहीं, हालांकि वो एक कोशिश और करेंगे, शायद सुप्रीम कोर्ट से राहत पाने की कोशिश करें। तो दिल्ली शराब घोटाला, जिससे अरविंद केजरीवाल ने इस उम्मीद में पल्ला झाड़ रखा था कि उनके पास डिपार्टमेंट नहीं था, वो किसी फाइल पर दस्तखत नहीं करते थे, कैबिनेट की किसी बैठक में फैसले में शामिल नहीं होते थे, इसलिए उन पर आंच नहीं आएगी, वो उनकी गलतफहमी साबित हुई। अपराधी कितना भी शातिर हो, कानून के हाथ लंबे होते हैं, वो कभी न कभी उस तक पहुंच ही जाते हैं। तो अरविंद केजरीवाल तक अगर कानून का हाथ पहुंच गया है, बस एक दो कदम की दूरी है उनको तिहाड़ जेल भेजने में।
क्योंकि अदालत में ही एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ये कह चुका है कि इस मामले के कविता की गिरफ्तारी के समय, सुनवाई के समय कि इस मामले में एक और हाई प्रोफाइल व्यक्ति की गिरफ्तारी होने वाली है। तो जाहिर है कि उसका इशारा अरविंद केजरीवाल की ही ओर था, क्योंकि आम आदमी पार्टी में और कोई हाई प्रोफाइल व्यक्ति तो बचा नहीं है जो जेल के बाहर हो अरविंद केजरीवाल के अलावा। मित्रों, अभी अभी एक ताज़ा खबर आई है। मैं ये वीडियो समाप्त करने ही वाला था, इसको कंक्लूड करने वाला था, तभी खबर आई है। पर रात के आठ बजकर पैंतीस मिनट पर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया है। arvind kejriwal की गिरफ्तारी हो गई है, जो इतने महीनों से जिसको वो टालते आ रहे थे, आखिर वो दिन आ गया और अरविंद केजरीवाल दिल्ली शराब घोटाले में गिरफ्तार कर लिए गए हैं और उनके परिवार को ये सूचना दे दी गई है कि उनको दिल्ली शराब घोटाले के सिलसिले में गिरफ्तार किया जा रहा है। अब पुलिस की टीम और ईडी की टीम उनको लेकर हॉस्पिटल जा रही है और जहां उनकी मेडिकल जांच होगी। उसके बाद ईडी की टीम अपने मुख्यालय लेकर जाएगी, उनसे उनसे पूछताछ होगी। आपको मालूम ही है कि ईडी की जब पूछताछ होती है तो उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग होती है, तो उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग होगी जिसकी उनको बड़ी तमन्ना थी कि जो है पूरा देश देखे, पूरा देश तो नहीं देख पाएगा। हालांकि अभी तक अरविंद केजरीवाल ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफ़ा नहीं दिया है। मेरा ये अनुमान है कि अगर वो इस्तीफ़ा नहीं देते हैं कल कोर्ट में पेश होने तक, तो उनको बर्खास्त किया जा सकता है। उनकी टीम सुप्रीम कोर्ट, मैंने पहले ही बताया आपको, पहुंच चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने आज सुनवाई का कोई संकेत नहीं दिया है। हो सकता है कल जो है सुप्रीम कोर्ट इस मुद्दे पर सुनवाई करे, लेकिन कोई राहत उनको मिलेगी ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है। तो दिल्ली शराब घोटाले में अरविंद केजरीवाल की बहुप्रतीक्षित गिरफ्तारी आखिरकार हो गई है। तो मिस्टर कट्टर ईमानदार अब तिहाड़ जेल जाएंगे। कितने दिन का अदालत से ईडी को कस्टडी मिलती है ये पता नहीं, कम से कम सात दिन की मिलेगी ऐसा मानना चाहिए। ईडी उनका सामना कराएगी दूसरे गवाहों से और जो डॉक्यूमेंट्स है उसके पास उनसे, और उसके बाद उनसे पूछताछ होगी। पूछताछ के बाद उनको जब कस्टडी ख़त्म होगी तो तिहाड़ जेल भेज दिया जाएगा। और अब अरविंद केजरीवाल के लोकसभा चुनाव तक कम से कम जेल से बाहर आने की कोई संभावना नहीं है। वो जो कह रहे थे कि बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं, अब उनको वो लड़ाई जेल में अपने कानूनी वकीलों के जरिए लड़नी पड़ेगी। उनके लिए अब बाहर आने का रास्ता फिलहाल बंद हो गया है। उनकी पार्टी के लोग इकट्ठा किए जा रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन दिल्ली में तूफान आ जाएगा, अरविंद केजरीवाल के समर्थन में लोग सड़कों पर उतर आएंगे, ऐसा कोई दृश्य देखने को नहीं मिला है। तो अरविंद केजरीवाल दिल्ली शराब घोटाले के आरोप में गिरफ्तार हो चुके हैं।
और उनको ईडी की टीम लेकर, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ईडी की टीम लेकर मेडिकल जांच के लिए जा रही है, उसके बाद अपने हेडक्वार्टर लेकर जाएगी और कल उनको अदालत में पेश किया जाएगा। अदालत से तय होगा कि उनको कितने दिन की ईडी की कस्टडी मिलेगी। उसके बाद कस्टडी ख़त्म होने के बाद जेल ही एकमात्र जगह है जहां arvind kejriwal जाएंगे। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।